दोस्तों यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये Jio Airfiber है और यहाँ पर डिजिटल लाइफ है। ये हमारे पास purani TV है, तो इस डिजिटल लाइफ को आप purani TV के अंदर चला सकते हैं। कोई भी चीज़ आप एक्सेस करने के लिए रिमोट का इस्तेमाल करेंगे। आपका जो ये पुराना वाला टीवी है वो कुछ इस तरीके से कनेक्ट हो जाता है। इस पर जितने भी लाइव टीवी चैनल्स हैं, ओटीटी हैं, सब आप एक्सेस कर सकते हैं। इससे पहले मैंने आपको एक शॉर्ट वीडियो बना के दिखाया था, तो मैंने बताया था कि सीआर टीवी में, मतलब जो पुरानी आपकी टीवी है उसके अंदर अंदर आप डिजिटल लाइफ को कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा HDMI के थ्रू डिजिटल लाइफ यहाँ पर कनेक्ट है और जैसे ही हम HDMI की केबल यहाँ से निकालेंगे, ये देखिए ये चला गया। जैसे ही हम इसके अंदर HDMI की केबल दोबारा से लगाएंगे ये आ जाएगा। ये देखिए यहाँ से ये आ गया है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही मैं इसी तरीके का घरेलू वीडियो बनाता रहता हूँ जिससे आपको बेहतर विकल्प मिल सके। साथ ही आप हमें ऑल सोशल नेटवर्क साइट पर फॉलो कर सकते हैं, साथ ही वहाँ पर हमारा वीडियो देख सकते हैं। अगर आप व्हाट्सएप के द्वारा हमारा वीडियो देखना चाहते हैं तो वहाँ पर भी हमारा चैनल है। अगर आप टेलीग्राम में हमारा वीडियो देखना चाहते हैं वहाँ पर भी है। फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर, जहाँ पर भी आप हमारा चैनल से जुड़ना चाहते हैं, जैसे जुड़ना चाहते हैं, तो सारे प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में। तो दोस्तों इसको कैसे कनेक्ट करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो आपका ये बॉक्स है ये Jio Airfiber के साथ तो मिलता ही है। मैंने इसकी अनबॉक्सिंग भी कर दी है और ये कैसे वर्क करता है एलसीडी के अंदर वो भी मैंने इसका बहुत अच्छे से वीडियो बनाया है। आपने अगर नहीं देखा तो उसको आप जाकर देखिए। तो यहाँ से आपको कुछ यहाँ से दोस्तों ये कुछ इस तरीके से आपको एक बॉक्स तो मिला ही होगा। तो दोस्तों कैसे डिजिटल लाइफ को आप अपने पुराने टीवी के अंदर चला पाएंगे मैं आपको बता देता हूँ। ये आपको बॉक्स तो मिला ही होगा, साथ ही आपको ये HDMI की केबल भी आपको इसी बॉक्स के अंदर एक मिल गई होगी। तो इस HDMI की केबल आपको इसके पीछे एक लगा देनी है। उसके बाद जो ये एक HDMI की जो केबल होती है आपको ये कन्वर्टर खरीद लेना है। ये कुछ इस तरीके से होगा। ये जो कन्वर्टर है ये आपको ख़रीद लेना है, ठीक है। ये अगर आप ऑनलाइन ख़रीदेंगे तो आपको ढाई से तीन सौ रुपये का देखने को मिलेगा। अगर वहीं आप मार्केट में जाके देखते हैं तो सौ पचास रुपये का इसमें अंतर हो सकता है। बहुत अच्छा है, मैं इसको तीन साल से यूज कर रहा हूँ। एक बार मैंने लिया है तब से ना ही कोई इसमें दिक्कत आई है, ना ही हमें कोई प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको एक जो ये वाला पोर्ट है, ठीक है, एक यहाँ पर देखिए ये HDMI का यहाँ पर पोर्ट दिया गया है। तो आपको एक जो ये वाला पोर्ट है ये आपको ये इस HDMI वाले पोर्ट के अंदर लगा देनी है। और यहाँ पर आपको ऑडियो वीडियो की लीड देखने को मिल जाती है। यहाँ पर जो है ये ऑडियो वीडियो की लीड है, आपको इसके अंदर कनेक्ट कर देना है। एक ऑडियो की यहाँ पर और एक वीडियो की आपको यहाँ पर लीड को कनेक्ट कर देना है। जैसे ही आप इसको कनेक्ट करेंगे उसके बाद आप इसमें पावर एडाप्टर यहाँ पर लगा है, पावर एडाप्टर वाली पिन आपको इसके अंदर लगा देनी है। आप जैसे ही आप पावर एडाप्टर वाली पिन लगाएंगे तो आप ये ध्यान रखिएगा जो ऑडियो वीडियो वाली जो यहाँ पर लीड है ये सही तरीके से लगी हैं या नहीं लगी हैं। तो ऑडियो वीडियो वाली लीड आप देख के इसमें सही से लगा दीजिए। यहाँ पर एक लिखा है सी वी V S. तो सी वी बी एस का मतलब होता है वीडियो वाली, और यहाँ पर जो एल और आर है तो ये लेफ़्ट साउंड राइट साउंड वाला, या किसी किसी में सिर्फ दो ही लीड लगती हैं। जैसे इस वाली टीवी के अंदर हमारी दो लीड लगती हैं, और जो मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाया था वो हमारे पास एक और टीवी है उसके अंदर तीन लीडें लगती हैं। तो यहाँ पर दो लीडें हैं, तो इसमें से एक वीडियो वाली लीड है और एक आडियो, इधर वाला साउंड और उधर वाला साउंड एक में ही है। तो यहाँ पर वीडियो वाली लीड सबसे पहले देखते हैं कौन सी है इसमें। ये है शायद, यहाँ से नहीं आई है अभी। हाँ ये देखिए, ये यहाँ से ये वीडियो वाली लीड है, ठीक, और ये हमारी ऑडियो वाली लीड है। तो ये देखिए ये हमारा आ गया है। अब यहाँ से मेन्यू बार हम लोग होम पे जाएंगे। ये देखिए हम लोग इस तरीके से होम पे आ चुके हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही देखिए ये मैं इसकी HDMI की केबल निकालता हूँ, ये कुछ इस तरीके से चली जाती है। मैं यहाँ पर आपको पावर पिन भी निकाल के दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर मैं HDMI सबसे पहले लगाऊंगा और यहाँ पर हमारा ये ऑडियो वीडियो लग चुका है। अब यहाँ पर मैं दिखाऊंगा आपको शुरुआत से इस तरीके से मैं इसमें जैसे ही हमने पावर पिन इंसर्ट की, यहाँ पर देखिए सिग्नल आ गया, प्ले जियो सबसे पहले आपका इस तरीके से आता है। इसको हम लोग रख देते हैं यहाँ पर ये, और ये दोस्तों हमारा इस तरीके से है। अब ये जियो का लोगो आया है, कुछ इस तरीके से बूट होता है जैसा कि आप जानते ही हैं एलसीडी में और एलसीडी में या इसमें एक ही तरीके का बूट होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए ये हमारा जियो का जो शुरुआत में ऐड आता है तो यहाँ पर है। ये हमारा मेन मेन्यू जो होता है, जो jio airfiber, जो यहाँ पर जो हमारा ये मेन जो मेन्यू है, यहाँ पर आपको live TV, Jio plus, cinema, यहाँ पर सामान और भी यहाँ पर आपको बहुत सारे एप्लीकेशंस देखने को मिल जाते हैं। देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से एप्लीकेशंस देखने को मिलते हैं। अगर वहीं लाइव टीवी की बात करें तो आप जियो टीवी के अंदर जाके जितने भी लाइव चैनल हैं जो आप डिश के अंदर देखते हैं आप इसके अंदर देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए डिजिटल टीवी लिख के आ रहा है, तो आप जितने भी यहाँ पर टीवी हैं यहाँ पर सभी आप टीवी चला सकते हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम कलर्स चलाना चाहें, देखिए कलर्स एचडी आ रहा है, और इसको मैंने पाउस इसलिए कर दिया है, आवाज़ नहीं आ रही है क्योंकि अगर आवाज़ आएगी तो हो सकता है हमारे वीडियो पे कॉपीराइट आ जाए, इसलिए हमने इसको म्यूट कर दिया है। तो इस तरीके से यहाँ पर सोनी, सोनी एंटरटेनमेंट, देखिए यहाँ पर सोनी भी चल रहा है। जो जो चीज़ आप चलाना चाहते हैं, जितने भी सोनी, जितने भी आप यहाँ पर दोस्तों ये सभी कैटेगरी अलग-अलग दी गई है, आप जिस कैटेगरी को चूज करना चाहें तो आप चला सकते हैं चैनल। जैसे यहाँ पर ये देखिए डिज्नी हॉटस्टार हमारा चालू हो गया। डिज्नी हॉटस्टार के अंदर ये प्ले हो रहा है। तो अलग-अलग कैटेगरी हैं, अलग-अलग चीज़ें हैं, आप वहाँ से प्ले कर सकते हैं। और टीवी चैनल्स तो आप चला ही सकते हैं, और साथ में इसमें आप ये देखिए लाइव टीवी चैनल्स, यहाँ पर मूवी, स्पोर्ट, किड्स के दिए गए हैं। किड्स जैसे बच्चे होते हैं वो आ, देखते रहते हैं किड्स वाले चैनल, तो यहाँ से आप किड्स वाले चैनल भी यहाँ पर दिए गए हैं। और इसको कर देते हैं एग्जिट, चले जाते हैं होम में। तो यहाँ पर आपको JioCinema भी पूरे अच्छे तरीके से चल जाता है। ये देखिए JioCinema, JioCinema के अंदर आप जो भी चलाना चाहते हैं तो ईजिली चल जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर देखिए ये मोटू वोटू पतलू वतलू ये सब चल रहा है। यहाँ पर ये जितने भी हैं ये सब लाइव टीवी चैनल हैं। जैसा कि यहाँ पर कोई एक चैनल चल चला के देखते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पर निक चला के देखते हैं, मोटू पतलू ये लगा लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये मोटू पतलू चल रहा है, जो कि बच्चों का फेवरेट होता है। आ, हमने भी बचपन में देखा है, लेकिन बचपन से हम लोग बहुत ज़्यादा बड़े हो गए थे तब देखा है, क्योंकि ये मोटू पतलू शायद पाँच छः साल हुए हैं इसको आए हुए, तो इतना भी बचपन नहीं था, <laughs> बड़े ही थे। तो जियो सावन और यहाँ पर जितने भी ओ टी टी ऐप्स हैं, प्राइम, यूट्यूब और यहाँ पर जी फाइव, जी फाइव भी आपका चल जाता है। देखिए जी फाइव, जी फाइव भी यहाँ से प्ले कर सकते हैं, जो भी आप प्ले करना चाहें। आ, इसके अंदर मूवी, शो, वेब सीरीज जो भी आप प्ले करना चाहें कर सकते हैं। यहाँ पर सोनी लाइव, सोनी लाइव भी आपको देखने को मिलता है, सोनी लाइव भी आप इंजॉय कर सकते हैं। और अब आपको हम यूट्यूब चला के दिखाते हैं, और यूट्यूब में हम अपना ही वीडियो चला के आपको दिखाएंगे। ये देखिए यहाँ पर ये यूट्यूब कुछ इस तरीके से आपके पुराने, कभी आपने सोचा था कि हमारे ये purani TV के अंदर इस तरीके से इंटरनेट के माध्यम से जितने भी ओ टी टी ऐप्स हैं या जितने भी चैनल हैं चलेंगे? आपने कभी कल्पना भी नहीं की थी। लेकिन ये सब फाइव लेकिन ये सब हुआ है फाइव जी आने के बाद ही। तो यहाँ पर देखिए कोई भी अगर आप चैनल चलाना चाहें तो बहुत अच्छे से आपका चल जाएगा। आ, और अगर यहाँ पर आप कोई चीज़ सर्च करना चाहते हैं तो सर्च भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक बटन दी गई है सर्च करने वाली, तो यहाँ पर मैं अपना ही चैनल सर्च करता हूँ।
Sanju Pathshala YouTube channel, ये देखिए Sanju Pathshala यूट्यूब चैनल यहाँ पर आ गया है। और मैंने ये देखिए, मैंने इसी के बारे में मैंने बताया है डिजिटल टीवी लाइफ के बारे में। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है, इसके स्पेक्स मैंने बताए हैं कैसे क्या है और कैसे कैसे ये वर्क करता है। यहाँ पर ये ऐड आ रहा है, ऐड आने के बाद हमारा चैनल चालू हो जाएगा। ये देखिए, ये हमारी तस्वीर और ये मैं बैठा हूँ, टी शर्ट भी वही है, jio Airfiber भी वही है। और इसके मैंने स्पेक्स बताए हैं। इसकी तो मैं आवाज़ ऑन कर सकता हूँ क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट लगेगा नहीं।
कि हमसे इतना इतना पैसा लिया जा रहा है, आपके साथ फ्रॉड है, गलत है, तो लीजिए पैसा आपका बर्बाद हो जाएगा। तो उनको पता ही नहीं है कि मऊहा और मुही में अंतर क्या होता है। सबसे पहले तो यहाँ पर ये जो बॉक्स है, ठीक है, आप पहले ध्यान दीजिए, जब डी टी एच चला करते थे उसके बाद फिर थोड़े एच डी बॉक्स आने लगे, जैसे मान लीजिए बहुत ही।
म्यूट कर देते हैं, म्यूट कर दिया। अब अगर इसकी हम लोग क्वालिटी देखना चाहें कि कितनी क्वालिटी पे चल रहा है, तो एक बार वो भी चेक कर लेते हैं कि किस क्वालिटी पे ये चल रहा है। तो यहाँ से हम बिल्कुल पास में बैठे हैं तो हमें खुद नहीं दिखाई पड़ रहा है कि क्या क्वालिटी चल रही है। तो हमारी समझ से यहाँ पर दस अस्सी पे चल रहा है, ठीक है, हाँ दस अस्सी पर ही है ये। ऑटो है, फिर दस अस्सी है, सात सौ बीस है और चार सौ अस्सी है, तीन सौ समथिंग करके है, तो दस अस्सी पे चल रहा है। अब एक चीज़ और चेक कर लेते हैं, क्या इस पर फोर के भी चलेगा? फोर के एक बार चेक कर लेते हैं। Four K four K four K four K, हाँ चलो यही यही वीडियो प्ले कर लेते हैं। फोर के, फोर के तो चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर ऑटो है और यहाँ पर four K, two K, full H D, फिर यहाँ पर है आपका एच डी, यहाँ पर चार सौ अस्सी, तो फोर के भी चल रहा है। और कुछ इस तरीके से फोर के आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फोर के वीडियो इसमें सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि देखो प्रोसेस जो कर रहा है ना वीडियो, वो सब ये कर रहा है, ये तो सिर्फ दिखा रहा है। टोटल जो काम कर रहा है तो ये वाला बॉक्स आपका कर रहा है, तो ये आपका बॉक्स का फोर के सपोर्ट कर रहा है। तो आपका ये जो है टीवी करे ना करे उससे कोई फ़र्क नहीं, क्योंकि टोटल प्रोसेसिंग तो यही कर रहा है। तो देखिए कुछ इस तरीके से फोर के आपको कंटेंट भी देखने को मिल जाता है, फोर के कॉन्टेंट। अब यहाँ पर मैं एक चीज़ और देख लेता हूँ, क्या अगर मैं सबसे लो क्वालिटी में चलाऊँगा तो क्या इसकी क्वालिटी गिर जाएगी?
अच्छा देखिए, ये बड़ी अच्छी एक चीज़ है, क्योंकि ये जो पर्दे होते हैं ना, इसमें हमने एक चीज़ देखी, जैसे एलसीडी में अगर आप लो क्वालिटी पे देखेंगे तो आपको फटे फटे पिक्सल दिखाई पड़ेंगे, लेकिन इन टीवीयों में पता ही आपको नहीं चलता है कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, क्योंकि इसमें ऑटो ही बूस्ट कर देता है। इसकी टेक्नोलॉजी कुछ अलग है, हमें फ़िलहाल इतना ज़्यादा अभी पता नहीं है इसके बारे में कि क्या इसके अंदर टेक्नोलॉजी यूज होती है। देखिए बिल्कुल लो क्वालिटी पे चल रहा है, अब तब भी आपको ज़रा सा अंदाज़ा नहीं लगेगा कि ये लो क्वालिटी पे चल रहा है। अगर इसी को अगर आप जो है मतलब फ़ोन पे तक अगर आप देखेंगे तो लगेगा कि बहुत ज़्यादा लो क्वालिटी है। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर चल रहा है। कोई भी कोई दूसरा एक प्ले करते हैं, देखिए सबसे नीचे क्वालिटी पे चल रहा है, फिर भी आपको ज़रा सा भी नहीं लगेगा कि ये लो क्वालिटी पे चल रहा है। लो क्वालिटी पे चलाने का इसमें एक और अच्छी चीज़ आपको मिल जाएगी कि आपका डाटा भी कम जाएगा, लेकिन क्वालिटी आपको वही मिलेगी।
तो दोस्तों
तो फ़िलहाल तो ये ओके चल रहा है, लेकिन आप थोड़ी सी क्वालिटी ज़्यादा देखें, कम से कम आप 480 तो इस वाली टीवी पर देखें ही, क्योंकि हमें ऐसे महसूस नहीं होता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं पिक्सल्स थोड़े से तो कम हो ही जाते हैं, थोड़े से के कम, बहुत सारे पिक्सल्स कम हो जाते हैं। हाँ ये देखिए, ये कुछ अलग है और वो कुछ अलग है। इस तरीके से आप Jio air fiber digital life को आप अपने पुरानी टीवी के अंदर कनेक्ट कर सकते हैं। जो भी आप इसमें करना चाहते हैं आप हर एक चीज़ प्ले कर सकते हैं। अगर आप इसमें गेम तक खेलना चाहते हैं तो गेम भी आप बहुत अच्छे तरीके से खेल सकते हैं। अगर आपके पास एलसीडी है तो जितने भी ओटीटी ऐप्स हैं, आपके पास अगर स्मार्ट टीवी है तो स्मार्ट टीवी के अंदर ऐप्स होते हैं, तो वहाँ पर आप साइन इन कर लीजिए। अगर आपके घर में कोई purani TV है तो purani TV से इस वाले बॉक्स को कनेक्ट कर दीजिए, तो आपका टू इन वन सिस्टम बन जाएगा। आपको ये वाला जो बॉक्स है आपको अपने स्मार्ट टीवी के अंदर लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो एप्लीकेशंस मिली हैं उन एप्लीकेशंस को आप उसमें साइन इन कर लीजिए। और बस इसका फ़ायदा यही होता है कि इसके अंदर आपको लाइव टीवी चैनल्स देखने को मिल जाते हैं। और आज के समय में कौन इतना ज़्यादा लाइव टीवी चैनल्स देखता है, क्योंकि ओटीटी ऐप्स इतने ज़्यादा मिल जाते हैं। और आप एक बार में प्ले तो आप एक ही चीज़ करोगे, चौबीस घंटे दिन में होते हैं, चौबीस घंटे आप टीवी देखेंगे नहीं, देखेंगे आप बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दो या तीन घंटे। तो दो या तीन घंटे में आप ओटीटी चलाएंगे, लाइव टीवी चैनल चलाएंगे, क्या आप चलाएंगे? एक ही चीज़ तो चलाएंगे, दस दस चीज़ें थोड़ी ना एक साथ प्ले करके देखने लगेंगे। तो मेरा तो मानना यही है कि आप अपने पुरानी टीवी के अंदर इस वाले बॉक्स को कनेक्ट कर दीजिए, और जो ओटीटी जितने भी ऐप्स हैं, अगर आपके पास स्मार्ट टीवी है तो स्मार्ट टीवी के अंदर आप एप्लीकेशंस को जितने भी एप्लीकेशंस इसमें हैं उसमें इंस्टॉल कर लीजिए और साइन इन कर लीजिए उसी Jio के नंबर से, ठीक है, जिस Jio के नंबर से ये आपका चालू है। तो जितने भी ओटीटी ऐप्स हैं आपको उसके अंदर एलसीडी के अंदर मिल जाएगा, और ये वाला जो आपको बॉक्स है अपने purani TV के अंदर यूज कर सकते हैं, या फिर अपने किसी फैमिली मेम्बर को या दोस्त को दे सकते हैं, या फिर अपने पड़ोसी वड़ोसियों को दे सकते हैं, और उनसे हज़ार दो हज़ार रुपये भी आप ले सकते हैं, क्योंकि आपने भी रुपये इसमें ख़त्म किए हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने पुरानी टीवी को कनेक्ट कर सकते हैं jio airfiber के साथ में।
और आई होप बहुत वीडियो लंबा हो चुका है और मुझे नहीं लगता कि आखिरी तक किसी ने देखा होगा। और अगर किसी ने मेरा वीडियो आखिरी तक देखा है तो ज़रूर कमेंट करें, क्योंकि मुझे पता चल, चल सके कि आपने मेरा लास्ट तक वीडियो देखा है। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।